सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
आज हमने यह निर्णय किया है कि यह गठबंधन सरकार में आगे चलना भाजपा के लिए संभव नहीं होगा।
नमस्कार, MH1 news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शरद अवस्थी। आप देख रहे हैं स्पेशल रिपोर्ट। जम्मू कश्मीर में पिछले 3 साल से चली आ रही BJP PDP गठबंधन सरकार गिर गई। BJP ने आतंकवाद और सभी क्षेत्रों का विकास न कर पाने के आरोप लगाते हुए mehbooba mufti सरकार से समर्थन वापस ले लिया। इसके बाद mehbooba mufti ने भी राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंप दिया। मुफ्ती ने कहा कि BJP से गठबंधन पावर के लिए नहीं बल्कि लोगों को सहूलियतें देने के लिए किया गया था। इस फैसले के बाद जम्मू कश्मीर में इस महीने खत्म हो रहे राज्यपाल NN Vohra के कार्यकाल को 3 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। जम्मू से कश्मीर और लेह तक न जाने कितनी रैलियों में सीएम mehbooba mufti और पीएम मोदी एक साथ दिखाई दिए। एक दूसरे की तारीफ की, सूबे के विकास की बात भी की गई। लेकिन यह भी एक बहुत बड़ी सच्चाई थी कि विचारधारा से दोनों पार्टियां एक दूसरे से बिल्कुल जुदा थीं, अलग थीं और इसी वजह से 3 साल तक चलने वाला यह गठबंधन आखिरकार रमजान के दौरान हुई हिंसा के बाद बिगड़े हालातों की भेंट चढ़ गया। जम्मू कश्मीर के BJP प्रभारी राम माधव ने गठबंधन तोड़ने का ऐलान करते हुए कहा कि 3 साल तक केंद्र सरकार ने पूरी मदद की, लेकिन जम्मू कश्मीर के हालात सुधर नहीं रहे थे। महबूबा सरकार लोगों को सुरक्षा देने में असफल साबित हुई।
तो भारत सरकार अपनी तरफ से राज्य में स्थिति को अच्छी चलाने के लिए जो भी आवश्यक कदम राज्य सरकार ने मांगी है वो सब देने के लिए हमेशा तत्पर रही। पर मुझे ये कहते हुए दुख है कि हालांकि हम भी 3 साल से उस सरकार में भागीदार रहे हैं, फिर भी सरकार का जो मुख्य नेतृत्व जिनके हाथ में है वे इन स्थितियों को संभालने में कहीं पूर्ण रूप से सफल नहीं रहे हैं। हम उनको इरादों को क्वेश्चन नहीं कर रहे हैं, पर वास्तविक स्थिति में जो राज्य सरकार का दायित्व था, विशेषकर कश्मीर घाटी में परिस्थिति को सुधारने का, उसमें राज्य सरकार असफल रही, ऐसा ही लगता है।
राम माधव ने कहा, गठबंधन एजेंडों के तहत हुआ था। केंद्र सरकार ने अपनी तरफ से हर कदम उठाए, लेकिन PDP सरकार जम्मू और लेह इलाकों में विकास भी नहीं कर पाई। राम माधव की ओर से प्रदेश में गवर्नर रूल लगाने की मांग भी की गई।
और दूसरी तरफ जम्मू और लद्दाख में जो विकास की दृष्टि से जितना काम होना था उसमें भी कहीं ना कहीं अड़चने हमारे मंत्रियों को सामना करना पड़ता आया है। जितने मंत्रालय हमारे पास थे उनमें फिर भी हमारे मंत्री कोशिश करके कुछ विकास के काम कर सकते थे, पर पूरी सरकार तो BJP का नहीं है। उसके चलते कई विभागों में काम की दृष्टि से काफी समस्याएं और एक प्रकार के डिस्क्रिमिनेशन की भावना जम्मू और लद्दाख की जनता महसूस कर रही है।
इधर BJP के समर्थन वापसी के ऐलान के बाद mehbooba mufti ने भी राज्यपाल एनएन वोहरा से मिलकर इस्तीफा सौंप दिया और इसी के साथ सूबे में BJP और PDP का ऑफिशियल ब्रेकअप भी हो गया। mehbooba mufti ने इस्तीफे के बाद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि बड़े विजन के साथ BJP के साथ गठबंधन किया गया था, लेकिन धारा 370 हटाने या डराने धमकाने की नीति JAMMU KASHMIR में नहीं चल सकती।
नहीं, देखिए, मेरे लिए तो कोई चीज शौक नहीं है। हमने तो ये अलायंस जो है पावर के लिए नहीं किया था। अगर पावर के लिए करना होता तो उस वक्त उमर साहब और कांग्रेस हमें सपोर्ट करना चाहते थे। इस अलायंस का बड़ा मकसद था और वो बड़ा मकसद क्या? यूनिलेटरल सीज फायर। वो बड़ा मकसद क्या? डायलॉग की ऑफर। वो बड़ा मकसद क्या? प्राइम मिनिस्टर का पाकिस्तान जाना। वो बड़ा मकसद क्या? 11,000 नौजवानों के खिलाफ एफआईआर विड्रॉ करना। ये बड़े मकसदों के लिए हमने किया था। ये हमने खाली पावर पॉलिटिक्स के लिए नहीं किया था। So it doesn't come as a shock to me.
इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस की ओर से पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला ने भी साफ किया कि वो सरकार गिरने के बाद ना तो किसी को समर्थन देंगे ना ही समर्थन लेंगे। गवर्नर को राज चलाने में नेशनल कॉन्फ्रेंस पूरा सपोर्ट देगी।
गवर्नर साहब से कहा है कि इन हालात में जबकि किसी भी एक पार्टी के पास हुकूमत बनाने का मैंडेट है नहीं, तो फिर गवर्नर साहब के पास और कोई चारा रहेगा नहीं। उनको फौरी तौर गवर्नर रूल लागू करना होगा और फिर कोशिश करनी होगी कि रियासत के जो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हालात हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त करना होगा।
इधर कांग्रेस की ओर से BJP और PDP पर सूबे की स्थिति को खराब करने का आरोप लगाया गया। कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद ने आरोप लगाया कि सूबे के हालात खराब करके दोनों पार्टियों ने गठबंधन खत्म कर लिया।
तो ये सीज फायर वायलेशन का ज़्यादा होना, फौजियों का ज़्यादा मरना, सिविलियन का ज़्यादा मरना, सिविलियंस का ज़्यादा जख्मी होना और इक्तिसादी तौर पर, आर्थिक तौर पर स्टेट को कंकाल करना, टूरिज्म को ठप करना, डेवलपमेंट ठप होना, ये ख़त्म करने के बाद आप भारतीय जनता पार्टी हाथ साफ करके बाहर निकल जाए।
कुल मिलाकर अब कश्मीर में दो विपरीत ध्रुवों की राजनीति करने वाले दलों BJP और PDP के बीच गठबंधन खत्म हो चुका है। राज्य में राज्यपाल शासन होगा, लेकिन क्या इस दौरान प्रदेश को आतंकवाद से मुक्ति मिलेगी, इस पर सबकी निगाहें रहेंगी। जम्मू से राजेंद्र दुबे के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, MH ONE news. विधानसभा चुनाव के बाद 4 महीनों तक बातचीत का दौर चला। फिर PDP के तत्कालीन अध्यक्ष मुफ्ती मोहम्मद सईद और BJP ने एक साझा कार्यक्रम के तहत सरकार बनाई। PDP नेता मुफ्ती मोहम्मद सईद ने जम्मू कश्मीर की कमान संभाली। इनके निधन के बाद mehbooba mufti नई मुख्यमंत्री बनी। 3 साल केंद्र और राज्य सहयोग करते रहे और PDP BJP गठबंधन की सरकार विचारधाराओं के मेल ना खाने के बावजूद चलती रही। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि BJP ने PDP से समर्थन वापसी का ऐलान कर दिया? चलिए जानते हैं क्या थी BJP और PDP की ब्रेकअप की बड़ी वजह। अब ये तस्वीरें इतिहास बन चुकी हैं। वैसे जम्मू कश्मीर चुनाव से पहले किसी ने सोचा नहीं था कि BJP और PDP एक साथ भी आ सकते हैं, लेकिन चुनाव के बाद विकल्प न होने की वजह से सूबे को लोकतांत्रिक सरकार देने के नाम पर BJP और PDP ने चुनाव के 4 महीने बाद एक कॉमन एजेंडा बनाकर सरकार बनाई थी। PDP अध्यक्ष मुफ्ती मोहम्मद सईद पहले मुख्यमंत्री बने और उनके निधन के बाद उनकी बेटी mehbooba mufti ने जम्मू कश्मीर की कमान संभाली। लेकिन फिलहाल BJP PDP का यह गठबंधन टूट गया है। लेकिन सवाल उठता है कि 3 साल तक तमाम तोहमतों को झेलते हुए अगर BJP ये सरकार चला रही थी तो ऐसा क्या हो गया कि पार्टी को mehbooba mufti से समर्थन वापस लेना पड़ा। समर्थन वापसी की बात करें तो इसकी सबसे बड़ी वजहों में पहली वजह थी कि रमजान के दौरान घाटी में सुरक्षा बलों के ऑपरेशन को रोकने के फैसले को लेकर BJP और PDP में मतभेद थे। महबूबा के दबाव में केंद्र सरकार ने सीजफायर तो कर दिया, लेकिन आतंकवाद में कोई कमी नहीं आई। सीजफायर के दौरान घाटी में 66 हमले हुए, जो पिछले महीने से 48 ज्यादा थे। सीजफायर के बाद ऑपरेशन ऑल आउट को लेकर भी BJP और PDP में मतभेद थे। PDP चाहती थी कि केंद्र सरकार हुर्रियत समेत सभी अलगाववादियों से बात करे, लेकिन BJP इसके पक्ष में नहीं थी।
एक भारी मात्रा में कश्मीर घाटी में आतंकवाद, टेररिज्म एंड वायलेंस बढ़ गया। रेडिकलाइजेशन बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है।
जम्मू कश्मीर में PDP की अपनी विचारधारा है और इसी विचारधारा पर उसकी राजनीति भी टिकी हुई है। mehbooba mufti के मुताबिक वो पाकिस्तान से अच्छे रिश्ते चाहती थीं, युवाओं से केस वापस लिया गया, एक तरफा संघर्ष विराम की घोषणा भी की गई। PDP भी ऐसा करके अपने सपोर्टर्स के बीच पैठ मजबूत रखना चाहती थी।
जिस तरह से 370 को 35A के खिलाफ हमने कोर्ट में उसको डिफेंड किया और 370 की पोजीशन को पूरी तरह से हमने उसका दफा किया। इसके अलावा कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर के हवाले से 11,000 नौजवानों के खिलाफ हमने केसेस विड्रॉ किए। हमने यहाँ यूनिलेटरल सीज फायर करवा दिया। हमने यहाँ not less than the home minister के लेवल से डायलॉग का एक ऑफर यहाँ दी गई। और हमारा जो PDP का जो मकसद था रिकंसिलेशन का, जो हमारा मुफ्ती साहब का ख्वाब था कि यहाँ डायलॉग होना चाहिए, क्योंकि जम्मू कश्मीर में हमारा हमेशा ये मानना रहा है जम्मू कश्मीर में मस्कुलर पॉलिसी नहीं चल सकती।
सीज फायर के दौरान सुरक्षा बलों पर हमले तो हुए ही, लेकिन दो घटनाओं ने आग में घी डालने का काम किया। पहले पत्रकार शुजात बुखारी की हत्या हुई, इसी के साथ सेना के जवान औरंगजेब को अगवा करके मार दिया गया, जिसकी वजह से सीज फायर के केंद्र के फैसले की जमकर किरकिरी भी हुई।
Fundamental rights of the citizens that include right to life and free speech, ये भी खतरे में आ गए हैं वैली में। आपने देखा जिस प्रकार एक मूर्धन्य पत्रकार शुजात बुखारी जी की दिन दहाड़े श्रीनगर शहर में हत्या होती है। यह परिस्थिति की विषमता का एक परिचायक है। आज प्रेस फ्रीडम हो या फ्रीडम ऑफ स्पीच हो, ये भी खतरे में आ गया है।
जम्मू कश्मीर में आतंकवाद का प्रभाव बढ़ रहा था और BJP इसके लिए PDP की नीतियों को वजह मान रही थी। इसी के साथ शांति के लिए जो कदम PDP के कहने पर उठाए गए, उसका भी उल्टा नतीजा ही सामने आया। ऐसे में BJP ने चुनाव में जाने से पहले PDP से समर्थन वापसी का बड़ा फैसला लिया। Bureau report, MH ONE news. तो PDP से भारतीय जनता पार्टी ने जम्मू कश्मीर में समर्थन वापस ले लिया। जम्मू कश्मीर में mehbooba mufti की सरकार गिर गई। mehbooba mufti ने इसी के साथ साथ राज्यपाल को अपना इस्तीफा भी सौंप दिया है। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम के बाद राजनीतिक पार्टियों के बयान किस तरह क्या है, सुन लेते हैं।
सत्ता में है, सरकार चलाते थे, पिछले कल नहीं दिखाई दिया जब हम लोग चला रहे थे सड़कों जम्मू से लेकर दिल्ली तक, सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक चला रहे थे कि जम्मू कश्मीर के लोगों को इंसाफ चाहिए। ये सरकार नहीं चल सकती है, ये सरकार जनता विरोधी है। ये दोनों पार्टियों का साथ साथ जो सरकार बनाई है वो लोगों के हित में नहीं थी। तो अब BJP या दिल्ली रूलिंग पार्टी वाले जो मर्जी कहें वो अलग बात है, लेकिन जो हुआ ये होना चाहिए था।
उस दिन से ही ये पता था कि इस कोलेशन सरकार का अंत क्या होना है, और जो 3 साल इन्होंने यहाँ रियासत में दिखा करके कोलेशन चलाए, मेरे ख्याल से हम लगातार कहते रहे कि this is the wastage of time, wastage of money, और अनहोली अलायंस था ये स्टार्टिंग से, और बीच में भी जो 3 साल इनके गुजरे हैं उसमें इनका कोई कॉमन एजेंडा नहीं था, किसी भी इश्यू पर ये एक पेज पर नहीं थे। तो इसलिए जो ये टूटने की बात थी वो बहुत पहले से तय थी।
Is that we tried our level best to run the government along with the coalition partner, but this came to an end. Though we tried all the best to go by the agenda of alliance and the commitments we had made with the people, but this had to happen this way. You know, we could have not gone more than this again as a people, and the atrocities and other things could have not been more. So a decision has been taken by the partner. Now the party is going to meet and we'll see next course of action. We'll go to the people and they are the best judges. They can decide on this.
ये अलायंस नहीं था, ये सत्ता के लिए एक व्यवहार किया था, लेकिन जिनसे ये व्यवहार और व्यापार चल रहा था सत्ता का, उनकी बहुत बड़ी कीमत हमारे जवानों को चुकानी पड़ी, देश को चुकानी पड़ी है। जब से ये PDP BJP की सरकार कश्मीर, JAMMU KASHMIR में आई थी, सबसे ज्यादा वहां खून खराबा हुआ, ज्यादा शहादत हुई है, लोग मारे गए हैं। रमजान के महीने में हमने जो सीज फायर किया, उस पूरे महीने में सबसे ज्यादा शहादतें हमने दी है। मुझे लगता है लोकसभा चुनाव में BJP को इस सबका जवाब देना पड़ता है, जनता के सामने आना पड़ता है। इसलिए अगर ये निर्णय लिया है तो मुझे लगता है राजनीतिक निर्णय है।
तो JAMMU KASHMIR में mehbooba mufti से BJP ने समर्थन वापस ले लिया है, लेकिन अब सूबे में आगे क्या क्या हो सकता है। विधानसभा चुनावों के बाद जिस तरह से सीटें मिली तमाम राजनीतिक पार्टियों को और संख्या बल को और आधार बनाया जाए तो BJP को अलग करने के बावजूद भी सत्ता में कोई भी पार्टी आ सकती है, गठबंधन हो सकता है, लेकिन जो रुख दिखाई पड़ रहा है तमाम राजनीतिक दलों का, उसके बाद लगभग यह साफ हो चुका है कि सूबे में राज्यपाल शासन ही लगेगा। JAMMU KASHMIR में BJP और PDP की सरकार गिर गई, लेकिन इसके बाद JAMMU KASHMIR में क्या होगा इस पर भी चर्चा शुरू हो गई। लेकिन राजनीतिक पार्टियों के बयान को आधार बनाया जाए तो सूबों में राज्यपाल का शासन लगना तय है, क्योंकि तमाम पार्टियां किसी को भी समर्थन देने के लिए तैयार नहीं। सबसे पहले BJP प्रभारी राम माधव ने प्रदेश में राज्यपाल का शासन लगाने की मांग की।
राज्य में गवर्नर का शासन लाए और स्थिति को सुधारने का प्रयास हो, और परिस्थिति सुधरने के बाद आगे जो डेवलपमेंट होगा उस पर हम विचार करेंगे। इतना विषय ध्यान में रखकर हमने आज ये निर्णय लिया है। आपके सामने एक प्रश्न हो सकता है कि आपने तो अभी अभी
JAMMU KASHMIR विधानसभा चुनाव के दौरान 87 सीटों वाली विधानसभा में PDP को 28 और BJP को 25 सीटें मिली थीं। वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस को 15 और कांग्रेस को 12 सीटें मिली थीं, जबकि अन्य के हिस्से में 7 सीटें आई थीं। इस हिसाब से PDP कांग्रेस और अन्य के साथ मिलकर सरकार बना सकती है। नेताओं के बयान के बाद कांग्रेस PDP गठबंधन की संभावना भी खत्म मानी जा रही है। PDP भी अब कोई विकल्प तलाश नहीं कर रही। mehbooba mufti ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ किया कि जम्मू में BJP और कश्मीर में हमें समर्थन मिला था, लेकिन अब mehbooba mufti ने किसी अन्य दल के साथ सरकार बनाने की संभावना से इनकार किया है।
मैंने गवर्नर साहब को अपना रेजिग्नेशन भेजा ये कह के कि हम कोई और जो है अलायंस एक्सप्लोर नहीं करना चाहते।
कांग्रेस की ओर से भी इस संभावना से इनकार किया गया है, क्योंकि कांग्रेस भी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती। कांग्रेस की ओर से गुलाम नबी आजाद ने कहा, PDP के साथ सरकार बनाने का सवाल नहीं उठता। इधर नेशनल कॉन्फ्रेंस भी राज्यपाल से मिलकर साफ कर चुका है कि वो सरकार बनाने का प्रयास नहीं करेगा। पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला ने कहा, ना तो उनके पास 2014 में बहुमत था, ना भी है, और उनके पास किसी का संदेश भी नहीं आया।
गवर्नर साहब से कहा है कि इन हालात में जबकि किसी भी एक पार्टी के पास हुकूमत बनाने का मैंडेट है नहीं, तो फिर गवर्नर साहब के पास और कोई चारा रहेगा नहीं। उनको फौरी तौर गवर्नर रूल लागू करना होगा और फिर कोशिश करनी होगी कि रियासत के जो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हालात हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त करना होगा।
इधर JAMMU KASHMIR के राज्यपाल एनएन वोहरा के कार्यकाल को 3 महीने बढ़ा दिया गया है। राज्यपाल का कार्यकाल इसी महीने खत्म हो रहा था। यह फैसला राज्यपाल शासन की तरफ इशारा करता है। Bureau report, MH1 news. Jammu Kashmir के ताज़ा राजनीतिक घटनाक्रम को लेकर पैंथर्स पार्टी के चेयरमैन बलवंत मनकोटिया से खास बातचीत की हमारे सहयोगी राजेंद्र दुबे ने।
आज BJP ने PDP सरकार से अपना गठबंधन तोड़ दिया है। हमारे साथ मौजूद हैं पैंथर पार्टी से मनकोटिया जी। मनकोटिया साहब, BJP ने समर्थन वापस ले लिया है, आप क्या कहेंगे?
देखिए, उस हालात में JAMMU KASHMIR को लाके छोड़ा है BJP ने कि अब ये हालात वापस उस उस मुकाम पे जम्मू कश्मीर को लाना शायद बहुत समय लगेगा। और पहले दिन से पैंथर्स पार्टी, जब BJP और PDP का गठबंधन हुआ, पहले दिन से पैंथर्स पार्टी ने ऐतराज जताया था कि जिन मुद्दों के आधार पर BJP ने जम्मू में इलेक्शन लड़ा और PDP ने जिन मुद्दों के आधार पर कश्मीर में इलेक्शन लड़ा, ये इनका दोनों का गठबंधन होना रियासत के लिए घातक होगा, नुकसानदायक होगा, और वही हुआ। और पिछले 3.5 वर्षों में जो तबाही और बर्बादी जम्मू कश्मीर की हुई है, शायद 100 वर्ष लग जाएंगे इसको, इसकी भरपाई करने में 100 वर्ष लगेंगे जम्मू कश्मीर के लोगों को, आने वाली सरकारों को।
जहां पर सीज फायर लिया गया था, क्या लगता है कि ये गठबंधन तोड़ना, ये सीज फायर अहम मुद्दा जो है वो बन सकता है?
देखिए, गठबंधन तो टूटना ही टूटना था, लेकिन जितना ज्यादा रहा उतनी तबाही और बर्बादी हुई। और ये सीज फायर तो एक बहाना था। फिलहाल तो मैं ये कहूंगा कि गठबंधन इसलिए तोड़ा है क्योंकि पार्लियामेंट का इलेक्शन सिर पे है और इनको लगता है कि पार्लियामेंट में अगर ये गठबंधन कंटिन्यू रहा तो जम्मू कश्मीर ही नहीं बल्कि पूरे देश भर में जो जिस तरीके से जलालत BJP की हुई है, तो उनको लगता था कि आने वाले पार्लियामेंट चुनाव में ये गठबंधन कंटिन्यू रहता है तो हमें नुकसान होगा, तो इसलिए गठबंधन एक पार्लियामेंट इलेक्शन को मद्देनजर रखते हुए तोड़ा है, वरना जम्मू कश्मीर की तबाही और बर्बादी जो हुई है उसकी वजह से नहीं किया है। और अगर और ज्यादा रहता और ज्यादा तबाही रहती तो हम यही कहना चाहेंगे कि आज इस सरकार में जितना सीज फायर वायलेशन जम्मू कश्मीर में हुआ है शायद इतिहास में कभी नहीं हुआ होगा। जो वादे जम्मू के लोगों के साथ किए थे, यहाँ वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजियों को सिटीजनशिप राइट देने का इन्होंने वादा किया था, नहीं पूरा हुआ। बंकर बनाने का वादा हुआ था बॉर्डर्स के ऊपर, नहीं बन पाए पक्के बंकर। 5-5 मरले प्लाट देने का वादा हुआ था, नहीं कर पाए। जहां नौजवानों को, जम्मू के नौजवानों को जहां 15, 20 या 25% सरकारी नौकरियों में हिस्सेदारी रह गई थी, अब इनकी सरकार में महज 5 से 7% सरकारी नौकरियों में हिस्सेदारी मिली।
इस समय जो कश्मीर के हालात बने हुए हैं, अब बाबा अमरनाथ जी की यात्रा जहां पर आने वाली है, तो सरकार जहां पर टूट जाना कितना ज्यादा जहां पर सर कश्मीर के हालात और अमरनाथ यात्रा होते।
देखिए आप अमरनाथ यात्रा कराना इतना आसान नहीं होगा। मैं ये कहना चाहूंगा इस सरकार के लिए आसान था ही नहीं, क्योंकि अगर कल जिस तरीके से कश्मीरी पंडितों का जो एक वार्षिक यात्रा होती है, उस यात्रा में जो खीर भवानी की, उसमें लगभग जो कश्मीर का एरिया उस यात्रा को क्रॉस करना होता, 3 घंटे का सफर था सारा। उस 3 घंटे के सफर में भी प्रोटेक्शन नहीं दे पाए उन यात्रियों को, उन श्रद्धालुओं को, उनके ऊपर पथराव हुआ, उनको पीटा गया, गाड़ियां तोड़ी गई। तो अमरनाथ यात्रा तो एक महीने का मामला था, ये सरकार, इस सरकार के बस में ही नहीं था कि अमरनाथ यात्रा को कर पाए। तो अब देखते हैं कि क्या होता है, लेकिन ये एक सिग्नल दे दिया है कि इस तीन घंटे की यात्रा को सेफ और सिक्योरिटी नहीं दे सके तो आने वाले एक महीने की यात्रा कैसे होगी, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है।
इनका साफ तौर पे कहना है कि BJP ने गठबंधन तोड़ा है सिर्फ 2019 के चुनावों के लिए। Rajendra Dubey, MH1 news, Jammu.
Thanks for watching. Please like, share and comment on our video for best updates.